अब हम America में राष्ट्रपति चुनाव के बाद दंगों की आशंका का विशेष विश्लेषण कर रहे हैं। America दुनिया का सबसे पुराना लोकतंत्र है। आज से 231 वर्ष पहले वर्ष सत्रह में America में पहली बार राष्ट्रपति पद के चुनाव हुए थे। इन 200 वर्षों में America के प्रेसिडेंशियल इलेक्शन में बड़े बदलाव आए हैं। America पूरी दुनिया को लोकतंत्र की परंपराओं पर ज्ञान देता है। इस समय बिहार में भी विधानसभा चुनाव चल रहे हैं। वहां पर चुनावी भाषणों में एक शब्द है, जंगल राज। जंगल राज की बड़ी चर्चा होती है हर भाषण में। हालांकि आज हम आपको America में जंगल राज की गवाही देने वाली तस्वीरें दिखाएंगे। आज America की राजधानी वॉशिंगटन डीसी और न्यूयॉर्क से कुछ तस्वीरें आई हैं। ये तस्वीरें America के राष्ट्रपति के आधिकारिक आवास व्हाइट हाउस की हैं, जो इस समय आपके सामने है। व्हाइट हाउस के चारों तरफ स्टील के नए बैरियर्स लगाए गए हैं। एक सुरक्षित घेरा बनाया गया है। America में राष्ट्रपति चुनावों के नतीजों के बाद हिंसा हो सकती है इस आशंका की वजह से, इसलिए व्हाइट हाउस की सुरक्षा बढ़ा दी गई है। इन तस्वीरों में आप उसी नए सुरक्षा घेरे को देख रहे हैं। कहा जा रहा है कि 8000 फीट से ज्यादा लंबे ये बैरियर्स बहुत मजबूत हैं और इन्हें तोड़ पाना लगभग असंभव है। सुरक्षा के इन इंतजामों की एक और वजह है। आज व्हाइट हाउस में डोनाल्ड ट्रंप अपने 400 दोस्तों, सलाहकारों और खास लोगों के लिए एक पार्टी का आयोजन कर रहे हैं और वो इस पार्टी में कोई व्यवधान नहीं चाहते, कोई वो ऐसी बात नहीं चाहते कि इसमें कोई विघ्न पड़े। हालांकि America के राष्ट्रपति को दुनिया का सबसे शक्तिशाली व्यक्ति कहा जाता है। व्हाइट हाउस को दुनिया की सबसे सेफ इमारत माना जाता है, लेकिन हिंसा के डर से सुरक्षा के ये उपाय America की नई कमजोरी और डर को दिखा रहे हैं। जब व्हाइट हाउस का यह हाल है तो आप आम जनता के डर को भी समझ सकते हैं। America के न्यूयॉर्क में बड़ी-बड़ी दुकानों की सुरक्षा के लिए उन्हें लकड़ी के बोर्ड से ढका जा रहा है। न्यूयॉर्क में दुनिया के बड़े-बड़े ब्रांड्स के शोरूम्स हैं, दुकानें हैं और इन शोरूम्स और दुकानों को भव्य बनाने के लिए शीशे का इस्तेमाल किया जाता है और वहां पर ज्यादातर दुकानों में शीशे के शोकेसेस होते हैं। अब इन दुकानदारों को हिंसा होने पर अपनी दुकानों का निशाना बनाए जाने का डर है, इसलिए यह अपनी खिड़कियों और दरवाजों को लकड़ी के बोर्ड से ढक रहे हैं ताकि कोई शीशे ना तोड़े। इस वर्ष मई के महीने में भी न्यूयॉर्क और America के दूसरे बड़े शहरों में हिंसा हुई थी। तब दुकानों को लूट लिया गया था, तोड़फोड़ की गई थी, आगजनी हुई थी।
न्यूयॉर्क के मशहूर टाइम स्क्वायर इलाके का भी यही हाल है। अगर ऐसी तस्वीरें किसी और देश से आई होती तो अमेरिका अपने नागरिकों को वहां न जाने की सलाह देनी शुरू कर देता, एडवाइजरी जारी कर देता। शायद ये भी कह दिया जाता कि उस माहौल में, उस देश में डर का माहौल है। अब न्यूयॉर्क पुलिस डिपार्टमेंट के करीब 600 अफसर इस पुलिस से, इस हिंसा से बचने की तैयारी कर रहे हैं। उन्हें आशंका है कि वहां पर संगठित हमले हो सकते हैं। कैलिफोर्निया में पुलिस अधिकारी बिना छुट्टी लिए हर दिन 12 घंटे की शिफ्ट कर रहे हैं। और अगर आप इसे अमेरिका के वर्ष 2020 के चुनावों की सबसे दुखद खबर भी कह सकते हैं। अब आप न्यूयॉर्क के एक आम आदमी और वहां के मेयर की बात सुनिए। इनके डर को देखकर अमेरिका के 33 करोड़ जनता को भी शायद शर्म आएगी।
We got over there we doing too. We got here we doing. We got down here we doing. Just in case for the election. We don't know about the riot. Maybe we don't. All right? So, safety.
There's a reason people are so worried. But I want folks to know this city is prepared. I want folks to know that for those who uh, want to express themselves about the results, the way to do that is peacefully. That will always be honored.
तो आप सोचिए, अमेरिका जैसे जो देश हैं वो पूरी दुनिया को ज्ञान देते हैं, सहनशीलता के बारे में बताते हैं, लोकतंत्र के बारे में बताते हैं, और अब वहीं के लोग डरे हुए हैं। दुनिया के सबसे पुराने लोकतंत्र में इस समय राष्ट्रपति पद के लिए वोट डाले जा रहे हैं। अमेरिका में करीब 24 करोड़ वोटर्स हैं, जिनके वोट से अमेरिका के अगले राष्ट्रपति का नाम तय होगा। कोरोना वायरस की वजह से अमेरिका के राष्ट्रपति चुनाव में इस बार मतदाताओं को पोस्टल बैलेट और अर्ली वोटिंग की सुविधा दी गई थी और इस सुविधा का मतदाताओं ने काफी फायदा उठाया। वोटिंग के दिन से पहले तक 9 करोड़ से ज्यादा वोटर अपना वोट डाल चुके हैं। आज भी अमेरिका के अलग-अलग शहरों में वोटर्स की लंबी-लंबी लाइनें लगी हुई हैं। इससे पहले अमेरिका में नतीजों के रुझान वोटिंग वाले दिन ही आ जाते थे। अब उसी दिन यह पता चल जाता था पहले कि अमेरिका का अगला राष्ट्रपति कौन होगा, लेकिन पोस्टल बैलेट की वजह से इस बार नतीजों में काफी देरी हो सकती है। नतीजों में देरी होने की संभावना इसलिए भी है क्योंकि पोस्टल बैलेट के वेरिफिकेशन और गिनती में ज्यादा समय लगता है। राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने पहले ही पोस्टल बैलेट को लेकर फर्जी होने के आरोप लगा दिए हैं। वो ये कह रहे हैं कि जो पोस्टल बैलेट के जरिए बाई पोस्ट जो वोट आ रही हैं ये सब फर्जी है। ऐसी भी संभावना है कि यदि नतीजा डोनाल्ड ट्रंप के खिलाफ गया तो वो अमेरिका के सुप्रीम कोर्ट में पोस्टल बैलेट की वैधानिकता को लेकर अपील भी कर सकते हैं।
Trump doesn't want y'all voting. He doesn't Americans voting. He thinks only wealthy folks should vote. And when America votes, though, America will be heard. When America's heard, the message is going to be out loud and clear. It's time for Donald Trump to pack his bags and go home. Go home.
Joe Biden is a corrupt politician who raked in millions from China while giving them your jobs. For the last four years, the depraved swamp has tried everything to stop me because they know I don't answer to them, I answer to you. Together, we will defeat the corrupt establishment, we will dethrone the failed political class, and we will drain the Washington swamp, and we will save the American dream.
America के राष्ट्रपति चुनाव में ज्यादातर सर्वे 77 वर्ष के जो बाइडेन की जीत का दावा कर रहे हैं। ज्यादातर सर्वे यही बता रहे हैं कि डोनाल्ड ट्रंप हारेंगे और बाइडेन जीतेंगे। हालांकि 74 वर्ष के डोनाल्ड ट्रंप के साथ भी 40% से ज्यादा वोटर अभी हैं। इसका मतलब यह हुआ कि राष्ट्रपति ट्रंप का जो कोर वोटर है वो उनके साथ मजबूती से अभी भी खड़ा हुआ है। ऐसे में वोटिंग वाले दिन स्विंग वोटर्स की अहमियत बहुत बढ़ गई है। एक अनुमान के मुताबिक हर चुनाव में करीब 10% वोटर ऐसे होते हैं जो आखिरी समय पर फैसला लेते हैं कि उन्हें किसे वोट देना है, और इन्हीं वोटर्स को स्विंग वोटर्स कहा जाता है। ये किसी भी तरफ स्विंग हो सकते हैं। वर्ष 2016 के राष्ट्रपति चुनाव में जो तमाम सर्वे जो थे वो डेमोक्रेट उम्मीदवार हिलरी क्लिंटन की जीत का दावा कर रहे थे, लेकिन जीत हुई डोनाल्ड ट्रंप की। हिलरी क्लिंटन को डोनाल्ड ट्रंप के मुकाबले 30 लाख वोट ज्यादा मिले थे, लेकिन फिर भी वो चुनाव हार गई। ऐसे में आपके मन में सवाल होगा कि आखिर अमेरिका में ये चुनाव होता कैसे है। हमने इसे आपको आसान शब्दों में बताने की आज एक कोशिश की है, आप चाहें तो समझ सकते हैं। हालांकि उनका जो प्रोसेस है वो बहुत कॉम्प्लिकेटेड है, लेकिन फिर भी आप समझने की कोशिश कीजिए चुनाव होते कैसे हैं। भारत से बिल्कुल अलग है। अमेरिका के वोटर्स राष्ट्रपति का चुनाव सीधे नहीं करते, बल्कि वो इलेक्टोरल कॉलेज के लिए वोटिंग करते हैं। ये इलेक्टोरल कॉलेज ही अमेरिका के राष्ट्रपति को चुनते हैं। इलेक्टोरल कॉलेज में 50 राज्यों के सदस्य होते हैं और हर राज्य से कितने सदस्य होंगे ये उस राज्य की जनसंख्या पर निर्भर करता है। इस समय जो नक्शा है जो आप देख रहे हैं आपकी स्क्रीन पर, वो ये बताता है कि किस राज्य से कितने इलेक्टोरल कॉलेजेस वोट्स हैं। कैलिफोर्निया आबादी के लिहाज से अमेरिका का सबसे बड़ा राज्य है और वहां इलेक्टर्स की संख्या सबसे ज्यादा 55 है। यदि सभी राज्यों के इलेक्टोरल वोट्स को जोड़ दिया जाए तो आंकड़ा पहुंच जाता है 538। राष्ट्रपति बनने के लिए 538 में से 270 इलेक्टोरल वोट्स की जरूरत होती है।
ऐसे में जो उम्मीदवार बड़े राज्यों में जीत हासिल कर लेता है वो 270 के आंकड़े तक आसानी से पहुंच जाता है। America के 50 राज्यों में 48 राज्य ऐसे हैं जहां जीतने वाली पार्टी के खाते में सारे इलेक्टोरल कॉलेज वोट्स चले जाते हैं। उदाहरण के लिए किसी पार्टी को अपनी विरोधी पार्टी से एक वोट भी अगर ज्यादा मिलता है तो उस राज्य के सारे इलेक्टोरल वोट्स उसी के खाते में चले जाते हैं। America में रह रहे भारतीयों की इस चुनाव में क्या भूमिका है, यह भी आप जान लीजिए। भारतीय मूल के करीब 16 लाख वोटर्स America के इस चुनाव में वोट डाल रहे हैं। America के वोटर्स में यह संख्या एक परसेंट से भी कम है, लेकिन भारतीय वोटर्स की इस चुनाव में अहमियत बहुत ज्यादा है, पहले के मुकाबले कहीं ज्यादा। डेमोक्रेटिक पार्टी से उपराष्ट्रपति पद की उम्मीदवार कमला हैरिस भारतीय मूल की हैं। उन्हें चुनावी मैदान में उतारकर डेमोक्रेटिक पार्टी ने भारतीय मतदाताओं को खुश करने की कोशिश की है। डेमोक्रेटिक पार्टी का यह कदम क्या वाकई कारगर साबित हुआ है? जो ओपिनियन पोल सामने आ रहे हैं उन्हें देखकर तो ऐसा नहीं लग रहा। वर्ष 2016 के चुनाव में 16 परसेंट भारतीय वोटरों ने ट्रंप का साथ दिया था। इस साल 28 परसेंट भारतीय मूल के लोग डोनाल्ड ट्रंप का साथ देने की बात कह रहे हैं। यहां 12 परसेंट भारतीय वोटर्स का ट्रंप की ओर झुकाव बढ़ा है। लेकिन आपको यह बताना जरूरी है कि ये ओपिनियन पोल्स के आंकड़े हैं, सही भी हो सकते हैं, गलत भी। वहीं रिपब्लिकन पार्टी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप की दोस्ती को आधार बनाकर भारतीय वोटर्स को लुभाने का प्रयास कर रही है। America में भारतीय मूल के लोगों की आबादी करीब एक परसेंट है। सिलिकॉन वैली की स्टार्टअप्स में एक तिहाई से ज्यादा भारतीय मूल के लोग हैं। America की हाईटेक कंपनियों में आठ परसेंट से ज्यादा भारतीय मूल के लोगों ने उनकी स्थापना की है। America में सात में से हर एक डॉक्टर भारतीय मूल से है।